खून के रिष्टे इंसान को सहारा देने के लिए ज़रूरी होते हैं, लेकिन ऐसा कौन सा खूट का रिष्टा परिशान कर रहा है शनाया और अहान को? कौन आया अहान और शनाया के कार के सामने? क्या कोई नया हंगामा होने वाला है अब? शनाया ने कुछ सोचा और मन ही मन में बोली, क्या हान जानता है कि वो कितने अच्छे से फ्लर्ट कर लेता है? ओ गाट, शनाया ने अपना मन पक्का कर लिया, उसने फिर कार ड्राइव कर रहे अहान से सवाल करते हुए कहा, तो फिर क्यों ना हम दोनों? मगर इससे पहले के शनाया अपनी बात पूरी कर पाती, एक जोर की आवाज आई, अहान ने तुरंद कार का ब्रेक लगा दिया, एकदम से कार को रोकनी की वजह से जोर की आवाज गुंजी, शनाया ने आखें खुली, तो देखा कि एक मिडल एश्ट औरत सड़क पर गिरी हुई थी, वो तो अच्छा था, आहान का ध्यान रास्ते परी था, वन्ना शायद इस औरत को लग जाता, शनाया, क्या अब ठीक है, शनाया बहुत खबराई हुई थी, मगर जब उसने आहान के हाथ को अपने सामने पाया, तो वो बेफिक्र हो गई, उसने आहान से कहा, मैं नहीं नहीं हो रहा था, सीमा बुआ जी का नाम सुनकर, उनकी आखे भी शार्फ हो गई, आहान को सीमा बुआ जी खास पसंद नहीं थी, क्योंकि उनकी उसी हरकत की बजह से, शनाया बहुत परिशान हो गई थी, वो सिर्फ पैसे और जूलरी ही नहीं, शनाया के important documents, जैसे क बासपोर्ट और ATM कार्ट भी ले गई थी, सीमा बुआ जी ने देखा कि ड्राइवर सीट पर आहान बैठा था, ये देखकर वो घुस्सा हो गई, एक ही पल के अंदर अंदर सीमा बुआ जी के चहरे पर छाया हुआ डर नफरत में बदल गया, वो घुस्से से चलते हुए आ उन्होंने आहान की खिड़की पर जोर-जोर से हाथ मानना शुरू किया, आहान ने उनके तरफ एक उस सैल नजर से देखा और खिड़की का शिशा नीचे कर दिया, विंडो का कांश नीचे होते ही सीमा बुआ जी आहान पर बरस पड़ी, बेशनम एक घर जमाए होने के बा इस ड्रामे से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, मगर शनाय ने आहान की तरफ दारी करते हुए कहा, सीमा बुआ जी, आप पहले हमारे कार के सामने आकर रुकी थी, और हाँ, वो भी जान बूच कर, अब अपनी भती जी की ऐसी बाते सुनने के बाद, सीमा बुआ जी की तेवर ही बदल गए, वो घुस्से से शनाय को घूरने लगी, और सीमा बुआ जी ने शनाय से कहा, ना समझ लड़की, तुम ये कैसी बाते कर रही हो, क्या मतलब है कि मैं जान बूच कर बीच में आई थी, मैं तो रास्ते से साइट से आराम से चल रही थी, ये बात तो साफ है, कि तुम्हारे इस पती ने मेरी जान लेने की कोशिश की है, सीमा बुआ जी ने अपनी ये बात बहुती confidence के साथ कही थी, अपने दोनों हातों को कमर पर रख कर, वो ऐसे लग रही थी, मानो आज वो जगड़ा करने के तैयारी से आई थी, अहान ये सारा नाटक देखने के मूड में नहीं था, और सीमा बुआ जी की बात सुनने के बा सीमा बुआ जी ने ये बात सुन ली, और चिड़का रहान से कहा, तुम, तुमने क्या कहा, तुम तो कुछ जादा से सर पर चड़ गए हो, मैं पता रही हूँ, कि अगर तुमने मेरे साथ बत्तमीजी करने की कोशिश की, तो अच्छा नहीं होगा, जब शनाय ने अहान के अगेंस्ट ऐसी बात सुनी, तो वो घुस्सा हो गई, शनाय अपनी सीमा बुआ जी से कुछ कहने ही वाली थी, लेकिन अहान ने उसका हाथ पकड़ कर उसे शान्त करने का इशारा कर दिया, तभी अहान, शनाय और कार के बाहर खड़ी सीमा बुआ जी ने एक आवाद सुनी मा, क्या आप ठीक है, कहीं किसी ने आपको तंग तो नहीं किया, रतन, मेरे बच्चे, अच्छा हुआ के तुम आ गए, रतन को देखने के बाद अहान और शनाय ने एक दूसरे की तरफ देखा, उनके चहरे पर डिसपॉंटमेंट ने जगा ले ली, रतन सीमा बुआ जी का बेटा था, इस लड़के की उम्रत 30 पार कर चुकी थी, मगर फिर भी, ना ये कुछ कमाता था, और ना ही इसके पास कोई जॉब था, रतन की इमेज कुछ खास नहीं थी, वो दिन भर अपने कुछ निठलले दोस्तों के साथ, कीसे ना किसी को फसा कर, उनसे जबरदस्ती प पूर कर देखा, और अपनी मां से सवाल करते हुए कहा, क्या ये शेखर मामा जी और यामीनी मामी का अनकार जबाई है, हां रतन, पता है, तुम्हारे आने से पहले इस आहान के बच्चे ने तो कह रहा था कि मैंने इस सब जान बूच कर किया था, वो तो अच्छा हुआ कि तो मा के, परना मुझे डर है कि ये लड़का तो आज मेरी जान ही ले लेता, तुम्हारे किस हाथ ने मेरे मा को चोट पहुँचाने की कोशिश की है, आहन को रतन के इस खतरनाक अंदाज से कोई फरक नहीं पड़ता था, लेकिन शनाये ने रतन को जवाब देते हुए कहा, रतन, आहन ने सीमा बुआ जी को कोई चोट नहीं पहुचाई है, और इसमें हमारी नहीं सीमा बुआ जी की गलती है, इस पॉइंट पर शनाये को भी थोड़ा गुस्सा आ गया था, लेकिन रतन को शनाये के गुस्से से क्या डर लग सकता था, उसने शनाये का मुझ बंद क करो, तुमने किसे धोके बास कहा, अहन के सवाल के जवाब में सीमा बुआ जी ने कहा, क्या मेरे बेटे रतन ने कुछ गलत कहा है, ये लड़की धोके बास नहीं है तो और क्या है, उसने अपने बुआ जी और भाई का साथ देने की बजाये, तुम्हारे जैसे कच्रे के ड और आप मेरे रिष्टेदार कब से हो गए? खून के रिष्टे से अगर दुनिया चलने लगती, तो आप जैसे लोगों को अपने ही परिवार में चोरी करने की ज़रूरत ना पड़ती। अमीज़ादा के सारे एपिसोड को सुनने के लिए दिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से डाउनलोड कीजिए पॉकेट एफम एप